हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का share market report YouTube channel पर। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं उन 10 कंपनियों के बारे में जो या तो अपने शेयर का स्प्लिट करने जा रही है या फिर bonus देने जा रही है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को हम लोग शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, सबसे पहली कंपनी का नाम है Bharat Dynamics Ltd. इस कंपनी का मार्केट कैप 35,916 करोड़ रुपीस का है और कंपनी का करंट शेयर प्राइस 1959 रुपीस 85 पैसा है। कंपनी ने वन बाय टू के रेशो के अंदर अपने शेयर का स्प्लिट करने का announcement किया है। यह announcement कंपनी ने 21 मार्च 2024 को किया था और इसकी record date 24 मई 2024 की है। अगर हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस के बारे में तो कंपनी ने पिछले एक साल में 93% का रिटर्न अपने निवेशकों को दिया है। अगली कंपनी का नाम है Canara Bank Ltd. कंपनी का market cap one lakh thirteen thousand five hundred one crore rupees का है और कंपनी का current share price six hundred twenty six rupees twenty पैसा है। कंपनी ने टू बाय टेन के रेशो के अंदर शेयर का स्प्लिट करने का announcement किया है। यह announcement कंपनी ने 26 फरवरी 2024 को किया था और इसकी record date 15 मई 2024 की है। बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल में अपने निवेशकों को 97% का रिटर्न दिया है। अगली कंपनी का नाम है G M beverages limited. Company का मार्केट कैप 1405 करोड़ रुपीस का है और कंपनी का करंट शेयर प्राइस 768 रुपीज़ 40 पैसा है। कंपनी ने वन बाय फोर के रेशो के अंदर अपने शेयर का bonus देने का announcement किया है। यह announcement कंपनी ने 4 अप्रैल 2024 को किया था और कंपनी ने अभी तक अपने record date के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी है। अगर बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर 35% का रिटर्न अपने निवेशकों को दिया है। अगली कंपनी का नाम है Kamdhenu Ventures Ltd. कंपनी का मार्केट कैप 787 करोड़ रुपीस का है और कंपनी का करंट शेयर प्राइस 184 रुपीज़ 50 पैसा है। कंपनी ने वन बाई फाइव के रेशो के अंदर शेयर का स्प्लिट करने का announcement किया है। ये announcement कंपनी ने 3 अप्रैल 2024 को किया था और कंपनी ने इसके record date के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी है। अगर बात करें कंपनी के परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर 56% का रिटर्न अपने निवेशकों को दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Remus Pharmaceuticals Ltd. कंपनी का मार्केट कैप 1180 करोड़ रुपीस का है और कंपनी का करंट शेयर प्राइस अभी 8012 रुपीस का है। कंपनी ने थ्री बाय वन के रेशियो के अंदर bonus देने का announcement किया है। यह announcement कंपनी ने 23 अप्रैल 2024 को किया था और कंपनी ने अभी अपने record date के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी है। अगर हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल में 346% का रिटर्न अपने निवेशकों को दिया है। दोस्तों, हम आपको अगली कंपनी का नाम बताएं उससे पहले आप सभी लोगों से निवेदन है कि अगर अभी तक आपने आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम Share Market Report है, अगर आपने इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी के अभी यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और साथ ही बगल में जो बेल का आइकन है इसको ज़रूर प्रेस करें। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Sanghvi Movers Ltd. इस कंपनी का मार्केट कैप 5600 करोड़ रुपीस का है। कंपनी का करंट शेयर प्राइस 1291 रुपीज़ 50 पैसा है। कंपनी 16 मई 2024 को बोर्ड की एक मीटिंग कर रही है और इस मीटिंग के अंदर कंपनी जो है डिविडेंड और स्प्लिट को लेकर चर्चा करने वाली है। अगर बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल में 217% का रिटर्न अपने निवेशकों को दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Share India Securities Ltd. Company का मार्केट कैप 6429 करोड़ रुपीस का है और कंपनी का करंट शेयर प्राइस 1685 रुपीस का है। कंपनी 9 मई 2024 को बोर्ड की एक मीटिंग कर रही है और इस मीटिंग के अंदर कंपनी जो है डिविडेंड और stock split को लेकर चर्चा करेगी। अगर बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल में 41% का रिटर्न अपने निवेशकों को दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है SIS Ltd. Company का मार्केट कैप 6559 करोड़ रुपीस का है। कंपनी का करंट शेयर प्राइस 456 रुपीज़ 65 पैसा है। कंपनी ने 21 मई 2024 को बोर्ड की मीटिंग रखी है जिसके अंदर कंपनी stock split को लेकर चर्चा करेगी। अगर बात करें कंपनी के परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर अपने निवेशकों को 19% का रिटर्न दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Sonam लिमिटेड। कंपनी का मार्केट कैप 169 करोड़ रुपीस का है और कंपनी का करंट शेयर प्राइस 84 रुपीज़ 55 पैसा है। कंपनी ने 5/10 के रेशो के अंदर अपने शेयर का स्प्लिट करने का announcement किया है। यह announcement कंपनी ने 14 फरवरी 2024 को किया था और इसकी जो record date है ये 7 मई 2024 की है। अगर हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर अपने निवेशकों को सिर्फ 1% का ही रिटर्न दिया है। दोस्तों, अगली कंपनी का नाम है Worth Investment and Trading Co Ltd. दोस्तों, कंपनी का मार्केट कैप 516 करोड़ रुपीस का है और कंपनी का करंट शेयर प्राइस 347 रुपीज़ 90 पैसा है। कंपनी ने 1/10 के रेशो के अंदर अपने शेयर का स्प्लिट करने का announcement किया है। यह announcement कंपनी ने 30 अप्रैल 2024 को किया था और कंपनी ने अभी तक अपने record date के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी है।
दोस्तों, यहाँ पर आपने बहुत सारी ऐसी कंपनियां देखी जिनके record date के बारे में अभी हमारे पास में कोई भी जानकारी नहीं है, लेकिन जैसे ही कंपनी अपने record date के बारे में इंफॉर्मेशन देगी तो हम लोग हमारे Instagram पेज के ऊपर अपडेट कर देंगे। तो आप लोग चाहें तो हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। अगर हम बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस की तो कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर 882% का रिटर्न अपने निवेशकों को दिया है। दोस्तों, ये थी वो 10 कंपनियां जो या तो अपने शेयर का स्प्लिट करने वाली है या फिर बोनस देने जा रही है। आप लोग मुझे कमेंट करके ये बताइए कि इन 10 में से किस कंपनी का शेयर आपके पास में है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करिए और आप लोग किसी भी तरह का निवेश करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह ज़रूर ले लें और ख़ुद भी एक बार डिटेल में अच्छे तरीके से रिसर्च और स्टडी ज़रूर कर लें। मैं आपसे बहुत जल्दी मिलूंगा एक और नए वीडियो में। जब तक के लिए टाटा, बाय बाय।